पलवल जिले में बदमाशों के होसले इतने बुलंद हैं कि वे दिन दहाडे गोलियां चलाने से नहीं चूकते पुलिस का कोई खौफ नजर नहीं आता जिले में आए दिन गोली चलना अब आम बात हो चुकी है नाबालिक बच्चियों के साथ दुशकर्म के मामले भी लगातार सामने आते रहे हैं इन सभी बातों को देखते हुए लगता है कि बदमाशों को पुलिस का कोई खौफ नहीं है ऐसा ही एक मामला आज फिर सामने आया बदमाशों ने हूडल नुहु सडक मार्ग पर गाउं सोन में बने सरकारी अस्पतार के गेट पर बाइक सवार चार बदमाशों ने एक स्विफ्ट गाडी पर दिन दहाडे गोलियां चलाना शुरू कर दिया जिसमें गाडी में बैठे चार युबकों में से एक युवक को दो गोलियां लगी गोली चलने की सूचना मुणकटी थाना पुलिस को दी गई लेकिन सूचना के एक घंटे बाद पुलिस मौके पर पहुची तब तक घायल के साथ ही उसे फरिदा बाद लेकर आ चुके थे घायल के साथ ही मुकेश ठाकुर ने बताया कि वे गाडी में अपने साथी निवो पहलवान, मुका पहलवान और सत्तेंदर के साथ कोरोना टेस्ट कराने के लिए सून के सरकारी अस्पताल में आय थे लेकिन जैसे ही उनकी गाडी अस्पताल में घुसने लगी तबी दो बाइकों पर चार यूबकाए और आते ही उन्होंने गाडी पर अंधा दुन्द गोलिया चलाना शुरू कर दिया जिसमें उनके साथी सतेंदर को दो गोलिया लगी है मौके पर पहुंचे मुनकटी फाना प्रभारी रांबीर डागर ने कहा कि पुलिस ने मौके पर पड़े गोलियों के खाली खोलों को बरामत किया और जिस गाडी पर गोलिया लगी थी उस गाडी को भी पुलिस ने कबजे में ले लिया है उन्होंने कहा कि घायल को फरीदबाद के लिए रेफर कर दिया गया है और सडक पर जहां पर सीसी टीवी कैमरे लगे हुए थे उन्हें खंगाला जा रहा है ताकि आरोपियों को गिरफ्तार किया जा सके अब अब ना पज़िसे गोली लगी है वो ना उसके कोई गवागा है मोके का जैसी बी जो भी आगया सामगा है कि सब्सक्तार में खौल वरामाद करें है आपना जो खौल मिले है जो गाइडे में गोली लगी लग रही है वो मोके से मिले हूँ अगे हम फोटेज देखते हैं कर दो कर दो कर दो कर दो